आप question no.2 को देखते है, question no.2 में हमारा कहा आ गया है, एक equation दिया हुआ है कि Fe2O3 ferric oxide plus balance भी क्या हुआ है, Al2O3 दे रहा है, Al2O3 plus 2Fe, तो इसमें पूछ रहा है कि the above reaction is an example of, तो पहला में दिया है कि combination reaction, B में double displacement reaction, C में decomposition reaction, D में displacement reaction, तो देखो combination reaction क्या होता है, दो कुछ जूट के यहां पर बनाता है, A plus B होने के बाद कुछ A B देता है, combine होता है, जैसा कि नाम से suggest किया जा रहा है, combination, तो यह तो हो नहीं रहा है, तो चलो, यह खतम, B में double displacement reaction, इसमें देखो होगे, तो इसमें बोल रहा है कि double displacement reaction, तो double displacement में क्या होता, आय एक्सचेंज होता है यहां पर वह सा कुछ हो नहीं रहा है और सी में हमारा जो है डी कंपोजिशन रियक्शन तो यह भी देखो डी कंपोजिशन क्या होता है डी कंपोजिशन में एक प्रोड़क्ट को इधर कंपाउंड दिया रहेगा एविसी और उसको जैनरली हीट यह कुछ यह या तो A+, B+, C इस तरह कुछ टूटेगा प्रोड़क्ट साइड में तो भी नहीं और यानि कि यहां हो रहा है डीस्प्लेश्मेंट रियक्शन डी नंबर इस दा करेक्ट एंसर डीस्प्लेस्ट हो रहा है अब यहां पर देखो क्या से इसमें तुम देखोगे एक का हमने ट्रीक भी बताया था छोड़ो उसको रहने देते तो इसमें जो मोर रियक्टिव एलिमेंट है वो क्या कर रहा है उसको डिस्प्लेस कर रहा है वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आपको बताना चाहूंगा तो यूपी वालों डाउपनट में बवाल मज गया है क्य देली वीडियो क्लासिस, रोजाना हूमवर्क, डाउप्स के समधान, टीचर नोट्स, पिछले सालों के पेपर्स, क्विज्ज और अंत में पूरे कोर्स का रिवीजन भी इस कोर्स का लेंड डिस्क्रिप्शन में दे दिया गया है एक और मज़े की बात अगर आप इस लिं अफर का फायदा उठाओ